हेलो गाइस, मैं हूं आपका दोस्त Mansoor Ali. English सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, घबराहट खुद ब खुद दूर होती चली जाएगी। Let's start the video. Subscribe my channel and press the bell icon. Hello and welcome guys. आज हम ऐसे वाक्यों की English बनाएंगे जिन्हें रोज़ किसी न किसी मौके पर बोला जाता है। Now let's start the video. वह आज स्कूल से अनुपस्थित है, मतलब गैर हाजिर है। He is absent from school today. वह मेरा कहना नहीं मानता है। He does not obey me. उसने मेरी नसीहत को नहीं माना। He did not act upon my advice. शिकारी ने चिड़िया पर निशाना बांधा। The hunter aimed at the bird. मेरे पापा मुझसे नाराज़ हैं। My father is angry with me. मैंने उसकी मदद मांगी। I asked for his help. मेरी पत्नी मुझसे नहीं डरती है। My wife is not afraid of me. कुत्ते अजनबियों पर भौंकते हैं। Dogs bark at the strangers. एक कुत्ता मुझ पर भौंका। A dog barked at me. यह मेरा घर है। This house is mine या this is my house या फिर this house belongs to me. उसे लड़का हुआ था। She was blessed with a son. उसे लड़की हुई है। She is blessed with a girl. वह अपने कार्य में व्यस्त है। He is busy with his work. आपकी कामयाबी पर मेरी तरफ से मुबारकबाद। I congratulate you on your success. मुझे लंबी सैर पर जाने में खुशी होती है। I take delight in long walks. माँ बाप के प्रति मेरा फ़र्ज़ है। I have duty to my parents.
क्या आप ज्ञान प्राप्ति के लिए उत्सुक हो? Are you eager for knowledge? मैं ज्ञान प्राप्ति के लिए उत्सुक हूँ। I am eager for knowledge. Police मामले की पूछताछ कर रही है। The police are inquiring of the matter. उसे मुझ पर यकीन नहीं है। She has no faith in me. मुझे आप में यकीन है। I have faith in you. कुत्ता अपने मालिक का वफादार होता है। Dog is faithful to its master. गिलास दूध से भरा हुआ है। The glass is full of milk. मुझे मिठाई का शौक़ है। I am fond of sweets. बच्चे चॉकलेट्स के शौकीन होते हैं। The children are fond of chocolates. Chandrashekhar Azad अंग्रेज़ी शासन के खिलाफ लड़े। Chandrashekhar Azad fought against the British rule. मुझे चलना पसंद है। I like walking. मुझे चलना पसंद नहीं है। I hate walking. मैं रोज़ सुबह को टहलने जाता हूँ। I go walking every day. मैं शाम को दौड़ने जाता हूँ। I go running in the evening. उसका इंतज़ार करना बेकार है। It is useless waiting for him. चिंता करना बंद करो। Stop worrying. अंग्रेज़ी बोलना बहुत आसान है। Speaking in English is very easy.
आपको बस शुरुआत करने की ज़रूरत है। You only need to start. तो गाइस, ये थी डेली रूटीन सेंटेंसेस की वीडियो। बेस्ट ऑफ लक। सीखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Please like, share and comment this video. Thanks for watching.